Hello everybody, welcome to UGC NET Adda247 channel. My name is Anshika Pandey and I welcome all of you to this session. यहाँ इस सेशन में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट एक बात करने वाले हैं और बात ये होने वाली है कि कैसे हम paper 1 के सारे 10 यूनिट्स को बहुत ही अच्छे से स्ट्रैटेजिकली पढ़ें और कैसे क्या करें कि हमारे जो 10 यूनिट्स हैं वो 10 के 10 यूनिट्स बढ़िया से रेडिली हमें, अ, हम इसे प्रिपेयर कर पाएँ और बहुत अच्छा मार्क्स लेकर के आएँ। सो आपको पता है paper 1 एक बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है आपके नेट और jrf में। यानी अगर आपको नेट और jrf क्वालिफाई करना है तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपका paper 1 बिल्कुल स्ट्रांग हो। और paper 1 में ऑलरेडी आपके 10 यूनिट्स हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे जो मानते हैं कि टीचिंग एप्टीट्यूड टफ है, कुछ बच्चों को रिसर्च टफ लगता है, कुछ बच्चों को डीआई टफ लगता है, कुछ बच्चों को रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन टफ लगता है। सो इट डिपेंड्स कि आपको कैसे क्या चीज़ें कैसे क्या क्या टफ लगता है और उसको आप कैसे स्ट्रैटेजिकली टैकल कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो आप टैकल कर सकते हैं वो ये है डेली प्रैक्टिस। ठीक है, अगर आप क्वेश्चंस की डेली प्रैक्टिस करते हैं so that will make you very perfect in paper 1। यानी कि अगर आप डीआई की बात करें, मैं पहले, अ, यूनिट वाइज चलती हूँ। यूनिट 1 है आपका टीचिंग एप्टीट्यूड। ठीक है, आप टीचिंग एप्टीट्यूड में अगर हम बात करें फिलोसफीज़ की तो सारे फिलोसफीज़ को पढ़ लीजिए। सारी जो भी थ्योरीज दी गई हैं, जैसे आपकी जीन पियाजे की थ्योरी है, कोहलबर्ग की थ्योरी है, गैग्ने की हायरार्की ऑफ लर्निंग है, कोले एंड शैन मॉडल है, वो तो खैर कम्युनिकेशन में है। ठीक है, तो जितने भी आपके, अ, जो भी आपके ये सारी चीज़ें हैं, जो भी आपकी फिलोसफीज़ है, जो भी थ्योरीज है, वो टीचिंग में बिल्कुल आप पक्का कर लीजिए। उसके बाद आप इवैल्यूएशन ज़रूर पढ़ के जाइए टीचिंग एप्टीट्यूड में। ये सारे कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो कि मोस्ट रिपीटेड टॉपिक्स हैं। इस पर भी मैं आप लोगों के लिए सेशन लेकर के आऊँगी जब एग्ज़ाम करीब आने वाला होगा कि कौन सा ऐसा टॉपिक है जो most repeated type of topic है। ये तो बात हो गई टीचिंग एप्टीट्यूड की। नाउ अगर हम बात करें रिसर्च की, ठीक है, तो रिसर्च में ऐसे बहुत सारे टॉपिक हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल टाइप्स है ना, हाइपोथेसिस। उसके बाद हम बात करते हैं, अ, आपके रिसर्च में जैसे आपका जो है वो स्केल्स है ना, नॉमिनल, ऑर्डिनल, आपका जो है interval, ratio scale, Likert scale, attitudinal scale, thunderstorm scale, Gutenberg scale, ये सारे स्केल्स आप पढ़ लें। तो रिसर्च में जो मोस्ट रिपीटेड टॉपिक्स हैं, अगर आप उनको, अ, अ, अगर आप उनको बढ़िया से पढ़ते हो, यार पेन अवेलेबल नहीं है यहाँ पर, अब मुझे किसी को बुलाना पड़ेगा तो मैं हाथ से काम चला रही हूँ। ठीक है, सो अगर आप बात करो तो ये सारी चीज़ें आपकी, अ, रिसर्च में अच्छी हो जाती हैं। ठीक है, सो आपकी रिसर्च में जो मोस्ट रिपीटेड टॉपिक्स है उनको पढ़िए। और रिसर्च में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रटना नहीं है, कॉन्सेप्ट को पढ़ना है। अगर आप कॉन्सेप्ट्स को पढ़ते हैं तो आपका रिसर्च एप्टीट्यूड बिल्कुल पक्का हो जाएगा। नेक्स्ट बात हम करते हैं एक और चीज़ की जिसका नाम है डीआई।
डीआई में बच्चे बहुत ज़्यादा डरते हैं, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड में बहुत ज़्यादा डरते हैं, लॉजिकल रीजनिंग में बहुत ज़्यादा डरते हैं। अब देखो फैलेसीज तो पहले पक्का कर लो, आज ही जाओ और फैलेसीज पढ़ कर आओ। पहले सबसे पहले फैलेसीज पढ़ लो। 2022 के पेपर में सब जगह फैलेसीज से हर दिन क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है। डीआई की बात करें तो ज-, जितना आप प्रैक्टिस करोगे ना उतना आप अच्छे बनते जाओगे। More you practice more, uh, like you know expert you become. तो प्रैक्टिस करना बिल्कुल नहीं भूलेगा कोई भी। मॉक टेस्ट आप हर सैटरडे संडे दो, मॉक टेस्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको एग्जाम वाली फीलिंग आती है, प्लस आपको ये भी पता चलता है कि आपकी स्पीड क्या है पेपर में, ठीक है। मैथमेटिकल एप्टीट्यूड की बात करें तो अगर आप डीआई सॉल्व करते हो ना तो आपका मैथमेटिकल एप्टीट्यूड अपने आप ईजी हो जाता है। फॉर्मूलाज को ज़रूर याद रखें और क्लासेस ज़रूर करें। बहुत सारे टीचर्स ऐसे होते हैं, यानी यहाँ पर भी आपको अभिषेक सर हमेशा ट्रिक्स और टिप्स बताते रहते हैं, तो आप उनके ट्रिक्स और टिप्स पे भी जा सकते हो और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड को ईजी बना सकते हैं अपने लिए, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो आता है आपका कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन कंपैरेटिवली इजी है और कम्युनिकेशन में ज़्यादा रिपीटेड टॉपिक्स नहीं होते हैं, मतलब कि रिपीटेड टॉपिक्स बहुत ज़्यादा होते हैं, सॉरी, ठीक है। तो कम्युनिकेशन में आपका जो है वो बहुत ज़्यादा, अ, लाइक थोड़ा इजी भी पड़ता है, तो कम्युनिकेशन को पक्का कर लो। अगर यहाँ से पाँच क्वेश्चन आते हैं तो कम से कम दस नंबर आपके यहाँ से पक्के हो जाएंगे। तो ईजी वाले कॉन्सेप्ट जो हैं उस पर मास्टरी करो और जो डिफिकल्ट वाले हैं उसको बार बार प्रैक्टिस करते चलो। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन मुझे लगता है सभी कर लेते होंगे। आरसी का सबसे अच्छा कॉन्सेप्ट जो है वो करने का वो ये है कि आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को पहले सब कुछ पढ़ लो, उसके बाद आप क्वेश्चन करो, ठीक है। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना बढ़िया होगा। हायर एजुकेशन की अगर बात करूँ तो थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ता है ये। यहाँ पर आपको मैं बताती हूँ अपने पेड बैचेस में भी बच्चों को, ugc की वेबसाइट को छान मारो, पूरा सब कुछ पढ़ लो, AICTE की वेबसाइट को छान मारो, सब कुछ पढ़ लो, ठीक है। अगर आप पेड बैचेस में एनरोल कर दो तो मैं खुद ही छान मार करके आपको सब कुछ दे दूंगी, चाहे वो ugc की वेबसाइट हो चाहे AICTE की वेबसाइट हो, ठीक है। वाह, प्रैक्टिस करने का टाइम ही नहीं रहता, मन नहीं करता तो फिर ugc NET qualify नहीं हो पाएगा, निकलो। अगर मन ही नहीं करता है तो क्या कर सकते हो भाई, प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी ना। उसके बाद अगर हम बात करें आपकी पीपल डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट की, तो ये सबसे वास्ट टॉपिक है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट के सबसे ज़्यादा टाइम लगता है मुझे अपने पेड बैचेस में उसे कंप्लीट करने में, क्योंकि मैं सब कुछ मैक्सिमम आपको प्रोवाइड करती हूँ, चाहे वो कोई भी यूनिट हो। तो मैं आपको basically teaching aptitude, communication, people development environment और हायर एजुकेशन और आईसीटी, ये पांचों यूनिट आप लोगों को मैं पेड बैचेस में पढ़ाती हूँ। अगर आईसीटी की बात करें तो आईसीटी में भाई मेमोरी वाला जो है पोर्शन वो तो बिल्कुल पक्का कर लो, फुल फॉर्म्स पक्का कर लो। मैंने कम से कम 500 फुल फॉर्म्स दिए हैं अपने पेड बैचेस में, ठीक है। तो कुछ ना कुछ तो इसमें से आ ही जाएगा, इससे बाहर क्या ही पूछेंगे, ठीक है। अगर हम बात करें आपसे जो है, अ, जो भी चीज़ें, जो भी आपको पढ़ना आईसीटी में, तो आईसीटी में बेसिकली आपको मेमोरी पढ़ लेना, आपको रैम रोम पढ़ लेना, इंटरनेट जनरेशन पढ़ लेना है, आपको कंप्यूटर जनरेशन्स पढ़ने हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको तभी समझ में आएंगी जब आपके पास एक प्रॉपर गाइडेंस और सपोर्ट हो, और वो गाइडेंस और सपोर्ट मैं आपको प्रोवाइड करूँगी थ्रू माई पेड बैचेस। आपको जाना है सिर्फ और सिर्फ अड्डा 247 की वेबसाइट पर। यहाँ पर आप जाएंगे ugc पर और यहाँ फिर आप जाएंगे ugc net पर। यहाँ आप देखोगे paper 1 का बैच लाइव है, 21 नवंबर से स्टार्ट हो चुका है। इतने ज़्यादा पैसे देने की ज़रूरत भी नहीं है, कुछ नहीं करना, ये सब पैसे वैसे कुछ नहीं देने हैं। बस आपको एक काम करना है, काम करना है बाय नाउ। बाय नाउ करने के बाद आपको एक कूपन कोड एंटर करना है और यही कूपन कोड एंटर करना है। अगर आपने इसके अलावा कोई कूपन कोड एंटर किया तो आपको उतना अच्छा डिस्काउंट नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो Y563 जैसे ही आप अप्लाई करोगे, आप देखो आपको मिल गया है 77% का डिस्काउंट और यहाँ पर आपको सिर्फ 2299 में पूरा का पूरा बैच मिल रहा है, पीडीएफ मिल रहे हैं आपको, जो है वो मेरी लाइव क्लासेस मिल रही हैं, आप मुझसे लाइव इंटरेक्ट कर पा रहे हो, आप मुझसे बात कर पा रहे हो। मतलब अब आपको क्या चाहिए इतने रुपए में, है ना। 2299 में आपको क्या चाहिए, सब कुछ आपको बना बनाया यहाँ पर मिल रहा है। बस आपको क्या करना है, बस आपको जाकर के Y563 अप्लाई करना है। बस ये कोड अप्लाई करना मत भूलना, अगर ये कोड अप्लाई नहीं करते हो तो इतना ज़्यादा डिस्काउंट नहीं मिलेगा। तो इस, इस डिस्काउंट को अगर पाना है तो Y563 अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद ये वाला डिस्काउंट आपको मिलेगा और सिर्फ 2299 में आपको ये पेड बैचेस भी मिल जाएंगे। तो स्ट्रैटेजिकली पढ़ना है, प्रॉपरली पढ़ना है तो पेड बैचेस में एनरोल कीजिए और खुद से सेल्फ स्टडी भी कर सकते हो, आप पे डिपेंड करता है। बट फिर वही होता है, जब हम सेल्फ स्टडी करते हैं तो एक वो गाइडेंस और सपोर्ट की कमी होती है। एक आपको हर लेवल पर एक गाइडेंस और सपोर्ट चाहिए, आपका डाउट क्लियर करने के लिए, आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड करने के लिए, आपको पुश करने के लिए कि भाई रोज़ पढ़ो, रोज़ बढ़ो, तो उसके लिए आप पेड बैचेस में एनरोल कर सकते हैं। So yes, thank you very much. I hope आपको क्लास अच्छी लगी। अगर मेरी बना-, बताई हुई strategy आपको अच्छी लगी, समझ में आई, तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे UGC NET Adda247 channel को। चलिए, thank you very much, take care everybody, good night.